नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं वीरेंद्र शर्मा अपने दिशा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। जैसा कि सात बजते हैं आपके सामने उपस्थित होता हूं और आज सभी को गोवर्धन की और आगामी भैया दूज की बहुत बहुत बधाई हो। ये आपका जीवन मंगलमय हो। दिशा चैनल के साथ आप जुड़े रहें और मैं वादा दिलाता हूं कि नेक्स्ट आपका जो भी वैकेंसी आ रही है उसमें आपको वर्दी तक पहुंचा के रहेंगे। तो लगातार संख्या पद्धति आपके सामने मैं स्टार्ट कर चुका हूं। उसी क्रम में मैं आपको टाइप वाइज अपनी क्लास लेके आ रहा हूं। तो जितने भी बच्चे पहली बार क्लास वॉच कर रहे हैं या जितने भी बच्चे और भी वॉच कर रहे हैं वो सबसे पहले क्लास को शेयर करना ना भूलें। सभी बच्चों को अपने अपने ग्रुप में क्लास को शेयर करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए, आप अपने कमेंट्स लगातार भेजते रहें। कमेंट्स मैं आज लास्ट में बिल्कुल आपके सारे कमेंट्स पढ़ूंगा क्योंकि आज पढ़ाई संबंधित बात होंगी सारी सारी। जितने भी कंसेप्ट आपके सामने मैं लेके आ रहा हूँ वो मोस्ट इंपोर्टेंट कंसेप्ट आपको आने वाली परीक्षाओं के लिए रहेंगे। तो एक एक करके आपको रहना है और क्लास को शुरू से आप प्रत्येक बच्चे को जरूर ज्वाइन होना है। शुरू से लेके और आखिरी तक प्रत्येक बच्चे को लगातार क्लास वॉच करनी है। तो स्टार्ट करेंगे आज अपना टॉपिक, जैसा कि हमारा थंबनेल लिखा हुआ है, समान घात पर आधारित संख्या पद्धति में बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं और पूछे जाते रहेंगे, तो आपको एक एक क्वेश्चन के लिए तैयार रहना है। शुरुआत करते हैं अब ज्यादा समय ना लेते हुए आज की वीडियो के लिए, परंतु मैं एक बार फिर आपसे कह देता हूं, प्रत्येक बच्चे को ये क्लास अपने अपने ग्रुप में जरूर शेयर करनी है, क्लास अगर आपको अच्छी लगे तो। ठीक है, ये स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए, इसमें दो टाइप आपके बनते हैं। एक तो होता है समान घात, इक्वल पावर पर आधारित, और एक होता है आपका जो बेस है वो अलग अलग दिया हुआ है, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ। यहां से दो टाइप आपको सीखने को मिलेंगे। पहला टाइप होता है आपका समान पावर, यानी सेम पावर होंगी, जो कि आज की वीडियो में आपको सिखाऊंगा। मैं दोनों टाइप आपको सिखाऊंगा। अगर पावर बराबर नहीं है तो क्या करेंगे और पावर बराबर है तो क्या करेंगे आप। देखिए, अगर पावर बराबर नहीं है तो आप कॉमन ले सकते हैं, और कॉमन लेते हैं हमेशा सबसे छोटी पावर। तो इन सब में सबसे छोटी पावर है इकसठ। तो सबसे पहले आप इसमें से सभी में से इकसठ कॉमन ले लें। जब इकसठ कॉमन लेंगे आप तो पहला बचेगा जीरो, सभी में से इकसठ इकसठ माइनस करेंगे जीरो, ये बचेगा चार की पावर एक, आगे बचेगा चार की पावर दो, और इसके बाद आपका बचेगा चार की पावर तीन। बिल्कुल कमेंट्स भेजते रहें, कमेंट्स मैं बिल्कुल बाद में पढ़ूंगा प्रत्येक बच्चे का, क्योंकि एक एक मिनट एक एक सेकंड आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होने वाली है। सबसे छोटी पावर जब आप कॉमन लेंगे तो इकसठ बचा। किसी भी नंबर की पावर जीरो होने पर उसका मान हमेशा वन होता है। ये घातांक और करनी में आपको मैं सिखाऊंगा। नोट कर लें, कागज पेन लेकर बैठे हैं और जितने भी सवाल आपको कराए जा रहे हैं वो अपने नोट्सों में जरूर आप इनको नोट कर लें। तो किसी की पावर जीरो होती है उसका मान एक होता है, आगे चार बनेगा, इसके बाद चार का स्क्वायर सोलह होता है और इसके बाद आपका चौसठ बनेगा। इनको प्लस करेंगे आप, चार की पावर इकसठ गुना पिचासी।
अब देखिए कोई भी नंबर कितनी संख्याओं से डिवाइड होगा वो डिपेंड आपका बनता है ऑप्शन के ऊपर, तो हमें ऑप्शन के ऊपर देखना है। और एक पॉइंट आपको जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वो छोटा सा पॉइंट आपको सीख लेना है। जैसे कि कहीं पर कितनी भी बड़ी गुना हो, सात गुना ग्यारह बटे पाँच, कितनी भी बड़ी गुना हो, अगर ऊपर कोई भी संख्या, ऊपर वाली संख्या जो भी होगी, कोई भी एक संख्या यदि नीचे वाले नंबर से डिवाइड हो जाए, कोई भी नंबर यदि नीचे वाले से डिवाइड हो जाए, देखिए ग्यारह पाँच से डिवाइड नहीं होता है, सात पाँच से डिवाइड हो जाता है और दस पाँच से बिल्कुल डिवाइड हो रहा है। तो अगर कोई भी नंबर आपका डिवाइड हो जाए तो इनकी गुना जो, जो भी इनकी गुना होगी वो हमेशा पाँच से डिवाइड हो जाएगी। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। एक एग्जाम्पल और देखिए, जैसे कि चौदह गुना तीन है बटे सात, क्या तीन सात से डिवाइड होता है? नहीं होता है। क्या चौदह सात से डिवाइड होता है? बिल्कुल हो जाता है। तो कोई भी एक नंबर यदि नीचे वाली संख्या से डिवाइड हो जाए तो इसका अर्थ होता है कि इनकी गुना भी जरूर सात से डिवाइड हो जाएगी। जल्दी से थम्स अप करें, क्या ये पॉइंट क्लियर है या नहीं है? लगातार आपको थम्स अप भेजते रहना है। चलिए अब हमें ये ध्यान देना है पिचासी, आप अपना जो फोकस है वो पिचासी पे करें। देखिए पिचासी क्या इनमें से किसी से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा। अगर इनमें से डिवाइड हो जाता तो आंसर अपना यहीं पे छोड़ देना है। 85 इनमें से किसी से भी डिवाइड नहीं हो रहा, तो आपको एक काम करना है, जो इकसठ है, इकसठ को एक काम करें, चार की पावर एक कम करें साठ, और एक चार की गुना इसमें कर दें 340। वापस दोबारा देखें, एक पावर यहां पर कम करेंगे आप, इकसठ है तो आप लेंगे साठ, और बचा एक चार और एक चार की गुना आप इसमें कर दें 340। क्या ये बताएं इनकी गुना इनमें से किस ऑप्शन से डिवाइड हो रही है? तो राइट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी, सही आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए 340 इनमें से 10 से डिवाइड हो रहा है, तो राइट आंसर आपके सामने है। वापस दोबारा आपको सीखना है, सबसे छोटी पावर आपको कॉमन लेनी है। इकसठ सभी में से माइनस करेंगे तो ये बचेगा। किसी भी नंबर की पावर जीरो होने पर उसका मान वन होता है। ये चार, ये सोलह और ये चौसठ, इनको ऐड करेंगे तो पिचासी। अब इकसठ को आप एक काम करें, चार की पावर एक अलग कर लें, एक चार की इसमें गुना करें और एक साठ पावर यहाँ पे बचेंगे। इकसठ का मतलब साठ पावर इधर और एक चार की गुना इधर कर लें, तो 340 इनमें से देखिए 10 से डिवाइड हो रहा है, तो राइट, राइट आंसर आपका रहेगा 10। देखिए क्लास बहुत धमाकेदार होगी, पूरी क्लास आपको लगातार वॉच करनी है। Disha चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, पर सब्सक्राइब भी तब करें जब आपको पूरी वीडियो बहुत अच्छे तरीके से कराई जाए। विद शॉर्टकट ऐसा बेहतर कंटेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा। आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, ये ऑल एग्जाम को सफिशियंट रहेगी। तो थम्स अप अपना भेजते रहें, कमेंट्स लगातार आपको सेंड करने हैं। एक क्वेश्चन हो चुका है, अब अगले कुछ सवालों के लिए आप प्रत्येक बच्चे को रेडी रहना है।
चलिए क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं अब सेकंड पर। पांच की पावर इकहत्तर, बहत्तर और तिहत्तर। बोला जा रहा है पांच की पावर इकहत्तर, बहत्तर और तिहत्तर, इनमें से किससे डिवाइड हो जाएगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था सेवेंटी वन आप कॉमन ले लें, सबसे छोटी पावर आपको कॉमन लेनी है। सेवेंटी वन सभी में से माइनस करेंगे तो ये बचेगा आपका जीरो, आगे बचेगा पांच की पावर एक और आगे बचेगा पांच की पावर दो। तो पांच की पावर इकहत्तर आ चुका है। किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है तो उसका मान हमेशा वन होता है। वन, ये बचेगा आपका पांच और इधर आपका बचेगा ट्वेंटी फाइव। इनको यदि ऐड करेंगे तो थर्टी वन बनेगा, पांच की पावर इकहत्तर गुना थर्टी वन। अब आपको ये देखना है कि इकतीस किससे डिवाइड हो जाता है। देखिए इकतीस इनमें से किसी से भी डिवाइड नहीं हो रहा। चलिए आपके कमेंट सही आ रहे हैं, इकतीस किसी से भी डिवाइड नहीं होता। तो एक काम करें आप, सेवेंटी वन को आप एक पावर कम कर दें और एक पांच की गुना इधर करें एक सौ पचपन। सेवेंटी वन को सत्तर लिख लो और एक पांच की उस साइड गुना कर लें। तो अब आपका जो फोकस है एक सौ पचपन पे होना चाहिए। तो हमें ये देखना है कि एक सौ पचपन इनमें से किससे डिवाइड होगा। तो एक सौ पचपन देखिए एक सौ पचपन से डिवाइड होता है, तो सही आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर सी। भाई यस या नो में जरूर अपने थम्स अप करते रहें। लगातार मैं प्रत्येक बच्चे के कमेंट्स लगातार देखता रहूंगा, नोट करें। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब तीन की पावर पच्चीस, तीन की पावर छब्बीस, तीन की पावर सत्ताईस और तीन की पावर अट्ठाईस बोला जा रहा है इन सारे नंबर में से किससे डिविजिबल है। इसी तरह आपका क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने आ चुका है। तो सेम मैं सिखाने के लिए तीन तीन चार चार सवाल आपके लिए लेके आया हूं। सबसे पहले सबसे छोटी पावर आप कॉमन ले लें। ट्वेंटी फाइव जब आप कॉमन ले लेंगे तो ट्वेंटी फाइव सभी में से माइनस करें, जीरो, एक बचेगा, दो बचेगा और तीन बचेगा। तीन की पावर पच्चीस है, किसी नंबर की पावर जीरो होती है उसका मान हमेशा वन होता है। वन, थ्री, नाइन और ट्वेंटी सेवन। अब इनको प्लस करेंगे, तीन की पावर पच्चीस गुना चालीस। अब हमारा काम होगा, मैंने आपको बोला था तीन की पच्चीस पावर, आप पच्चीस बार गुना नहीं कर सकते। तो हमारा काम होना चाहिए कि ये जो ट्वेंटी फाइव है चालीस, पहले तो ये देखें कि ये चालीस किससे डिवाइड हो रहा है। अब ऑप्शन में से कोई भी ऐसा नंबर आपको नहीं दिख पा रहा कि जो चालीस को डिवाइड कर सके। तो जो चालीस को डिवाइड कर सके वो कोई भी नंबर नहीं है। तो एक पावर आप अलग करें चौबीस और एक तीन की गुना आप इधर कर दें एक सौ बीस। अब आपको ये देखना एक तीन की गुना आप कर दें चालीस से। अब आपको देखना है एक सौ बीस किससे डिवाइड हो रहा है। तो क्वेश्चन में आपका जो सही आंसर पड़ेगा वो ऑप्शन नंबर सी पड़ेगा। पूरी क्लास आपको आखिरी तक जरूर वॉच करनी है। काफी अच्छे अच्छे कंसेप्ट मैं आपके सामने लेके आया हूं जो आने वाली एग्जामों के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट आपके लिए रहेंगे। भाई यस या नो में जरूर आप कमेंट्स करें।
चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं अब चार पर। संख्या पद्धति काफी बड़ा टॉपिकों में से एक आता है, बहुत सारे कंसेप्ट यहाँ पे आते हैं। मैंने मैराथन क्लास भी इसमें दो घंटे के लिए है, उस दो घंटे की क्लास को भी आप जरूर देखें। और जितने भी बच्चे बीच में क्लास के अंदर आते हैं वो पिछली सारी वीडियो को भी अवश्य देखें, क्योंकि सारी वीडियो देखेंगे और अपने आप नोट्स तैयार करें, क्योंकि मैं प्रॉपर कंटेंट आपको करा रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आपको आधा अधूरा यूट्यूब पे कराया जा रहा है। जो भी पढ़ाऊंगा अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा और इससे बाहर आपको कुछ मिलने वाला है नहीं। चलिए 71 आप कॉमन ले सकते हैं, 71 सब में से माइनस कर दें। जब 71 माइनस करेंगे तो बचेगा जीरो, दो की पावर एक, दो की पावर दो और दो की पावर आएगा तीन। किसी भी नंबर की पावर जीरो होने पर उसका मान हमेशा वन होता है। ये टू होगा, ये चार होगा और ये आठ होगा। तो आठ चार बारह और दो चौदह और एक पंद्रह, तो दो की पावर इकहत्तर गुना पंद्रह। अब आपको ये देखना है कि ये जो पंद्रह है, क्या पंद्रह किसी से डिवाइड होता है? सबसे पहले पंद्रह देखना है। देखिए पंद्रह पंद्रह से डिवाइड हो गया, अगर नहीं मिलता तो एक दो की गुना करें तब भी तीस पंद्रह से डिवाइड है। तो हमारे क्वेश्चन का जो सही आंसर पड़ेगा वो बीस बनेगा। देखिए पहले टाइप पर चार सवाल आपके लिए मैं लेके आ चुका हूं। प्रत्येक बच्चे को जल्दी से जल्दी कमेंट्स करके बताना है कि आपको ये सारे टाइप क्लियर हैं या नहीं है, बट थम्स अप जरूर करें आप। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं आप। दो की पावर पांच हजार एक प्लस वन, टू की पावर पांच हजार एक प्लस वन पूछा जा रहा है ये नंबर किससे डिवाइड होगा। अब आपको तैयार हो जाना है। मैं आपके सामने पांच छह रूल लेके आ रहा हूं और ये रूल आपको नोट कर रहे हैं, क्योंकि इस टाइप के जो क्वेश्चन होंगे वो आपको एक कंसेप्ट की जरूरत होगी, वो प्रॉपर कंसेप्ट मैं आपको क्लियर कराऊंगा। एक नोट बनाएं आप, ए की पावर एन प्लस बी की power n, A plus B से विभक्त होगा, ए प्लस बी से विभक्त होगा यदि एन एक विषम संख्या है। चलिए एक एक रूल करके आपको लिखाता रहूंगा मैं। सबसे पहले ये ध्यान देना, रूल नंबर फर्स्ट आप नोट कर लें, ए की एन प्लस बी की एन सदैव ए प्लस बी से डिवाइड होगा अगर उसमें एन एक ऑड नंबर होता है। जैसा कि मैं आपको सिखाऊं कि आप बचपन से पढ़ते हैं ए की तीन प्लस बी की तीन, इसका फॉर्मूला होता है आपका A plus B A square plus B square minus आपका ए बी फॉर्मूला बनता है। अब हमें ये ध्यान देना है कि ये पूरी गुना देखिए ए प्लस बी से डिवाइड हो जाएगी। यही बात मैंने यहाँ पे लिखी है। अगर आपकी पावर सेम है, चाहे तीन तीन हो, पांच पांच पावर हो, सात पावर हो, नौ पावर हो, कोई भी विषम पावर हो, अगर नंबर एक विषम हो, एन का अर्थ होता है नंबर, यदि नंबर कोई विषम हो, तीन हो, पांच, सात, कोई भी नंबर हो, तो वो ध्यान रखें ए प्लस बी से पूरा डिवाइड हो जाएगा। ये पॉइंट मैंने आपको सिखाया है। तो पहला रूल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, अगर पावर सेम है, बीच में प्लस है, तो वो ए प्लस बी से डिवाइड हो जाएगा यदि एन एक ऑड नंबर है। ये नोट करें। अब देखिए आप, हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है, दो की पावर पांच हजार एक प्लस वन, दो की पावर पांच हजार एक प्लस वन किससे डिवाइड हो जाएगा। अब देखिए सबसे पहली बात है, ये रूल तब आप फॉलो करते हैं जब हमारी पावर सेम हो। अब पाँच हज़ार एक है तो यहाँ पर भी आप पाँच हज़ार एक लिख सकते हैं। अगर आपकी पावर सेम है तो आपके क्वेश्चन पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। तो दोनों तरफ आपने पावर सेम कर ली, बीच में प्लस है, तो वो इन दोनों के योग से डिवाइड हो जाएगा। तो राइट आंसर आपका पड़ेगा दो और एक तीन। Option number B correct answer है। नोट करें, बस दस सेकंड के अंदर आप कर सकते हैं, परंतु आप तभी कर पाएंगे जितने रूल आपको कराए जा रहे हैं वो आपके उंगलियों पे आने चाहिए। तो मैंने आपसे बोला है ये इन दोनों के योग से डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि अभी अभी मैंने एक रूल लिखा है, ए की एन प्लस बी की एन सदैव ए प्लस बी से डिवाइड होता है यदि ए यदि एन एक विषम संख्या है। तो ओनली आपको इन दोनों का योग कर देना है। सही आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए भाई, क्लास कैसी लग रही है आपको? कमेंट्स तो करते रहें आप बीच में, जो भी आपके सुझाव होंगे आप लाइव क्लास में दे सकते हैं, या क्लास खत्म होने के बाद आपको चैट बॉक्स मिलेगा, उसमें भी आप अपने कमेंट्स बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। क्लास में हम पूरी पावर लगाते हैं, जो कंसेप्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है उसी कंसेप्ट को हम लेके आते हैं, ताकि आप टाइप वाइज अगर वीडियो पढ़ेंगे तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। बढ़ेंगे नेक्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, दो की पावर पाँच हज़ार तीन प्लस वन, पूछा ये जा रहा है कि ये जो नंबर आपको दिखाया जा रहा है ये किससे डिवाइड हो जाएगा। तो दो की पावर पाँच हज़ार तीन प्लस वन है, ये आपका क्वेश्चन है। अगर पाँच हज़ार तीन है तो वन के ऊपर आप कोई भी पावर ले सकते हैं, वन के ऊपर आप कोई भी पावर लें, आपके क्वेश्चन पे कोई भी अंतर नहीं पड़ेगा। तो आपने देखा कि आपकी जो पावर है वो बिल्कुल सेम है और बीच में आ रहा है प्लस। यदि बीच में प्लस आ रहा है और पावर आपकी सेम है तो वो इन दोनों के योग से डिवाइड हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका पड़ेगा दो और एक तीन। तो राइट आंसर आपका रहेगा दो और एक तीन। तो जितने भी बच्चे बीच में क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं, मैं आपको मैंने आपको सिखाया था ये हमेशा इन दोनों के योग से डिवाइड हो जाएगा, जो भी ए और बी। पर ये डिवाइड तभी हो पाएगा जब एन का मान एक विषम नंबर हो। जल्दी से आपको स्क्रीनशॉट कर लेने हैं।
चलिए क्लास में आज की टाइप क्लास में हमने पावर वाला केस चुना है और पावर वाले केस में भी बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है, तो मैं एक एक टाइप आपको काफ़ी अच्छे तरीके से करा रहा हूँ। जितनी वीडियो पीछे हो चुकी हैं प्लेलिस्ट मैंने तैयार करा दी है। काफ़ी बच्चे कह रहे हैं सर प्लेलिस्ट और तैयार कराएँ, तो प्लेलिस्ट आपके लिए अवेलेबल है। दीवानजी बैच चल रहा है, यूपी पुलिस का सेपरेट बैच है। अगर आप यूपी पुलिस के अलावा और भी Delhi police, SSC GD, UP TET, इन सभी की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए पूरा हेल्पफुल रहेगा। तो उन बच्चों को भी यही मैथ पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि मैथ अलग होता है। देखिए मैथ एक ही होता है जो प्रत्येक बच्चे को पढ़ना है। पढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब आप एक रूल नोट करें, ए की एन प्लस बी की एन में का कोई रूल नहीं है, कोई नियम नहीं है, कोई भी नियम नहीं है यदि एन एक सम संख्या है। पिछले क्वेश्चन में, पिछले दो सवालों में विषम नंबर थे, इस सवाल में आपने देखा कि इस बार जो आपकी पावर है वो सम है। तो दो की पावर पाँच हजार दो और आप वन के ऊपर भी पाँच हजार दो लिख सकते हो क्योंकि पावर सेम है। अब देखिए पावर इस बार लास्ट में दो, यदि किसी नंबर के लास्ट में दो, चार, छः, आठ लिखा हो तो वो पावर सम मानी जाती है। और मैंने बोला है अगर पावर सेम है और बीच में प्लस है तो इसका तो कोई नियम ही नहीं है। बट सवाल में इनमें से देखिए कोई ना कोई एक आंसर चुनना पड़ेगा। जब कोई ना कोई एक आंसर आपको चुनना पड़ेगा तो आपको अब इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। कैसे देखिए आप, ये पाँच हज़ार दो है, पाँच हज़ार दो को आप दो पावर अंदर लें और पच्चीस सौ एक बाहर, दो पावर अंदर लें, पच्चीस सौ एक का डबल करेंगे तो पाँच हज़ार दो आपका बनेगा। सेम आप आगे अप्लाई कर लें, वन का स्क्वायर करें और पच्चीस सौ एक, तो दो का स्क्वायर होता है चार, चार की पावर पच्चीस सौ एक और वन की एक का स्क्वायर एक और एक की पावर पच्चीस सौ एक। अब आपने देखा कि आपकी जो पावर है वो ऑड पावर है। यदि हमारी पावर विषम है और बीच में प्लस है तो वो इन दोनों के योग से डिवाइड हो जाएगा। तो इन दोनों का योग करेंगे तो क्वेश्चन का जो सही आंसर पड़ेगा वो ऑप्शन नंबर बी पड़ेगा। जल्दी से यस या नो में कमेंट्स करें। फिर भी मैं आपसे एक दो सवाल और पूछ लेता हूं, एक बार और रिपीट करता हूं मैं। अगर पावर आपकी सम है तो सम में कोई भी रूल नहीं होता है यदि बीच में प्लस है, तो आपको ये हल करना है आगे। और हल कैसे करेंगे आप कि पच्चीस सौ एक में दो पावर अंदर लें, पाँच हज़ार दो में दो अंदर लें और पच्चीस सौ एक बाहर, क्योंकि इन दोनों का डबल करेंगे पाँच हज़ार दो। अगर पचास होता दो अंदर पच्चीस बाहर, यदि थर्टी सिक्स होता दो अंदर बाहर अठारह, ऐसे आप कर सकते हैं। अब दो का स्क्वायर चार, अब आपने देखा पावर आपकी विषम हो गई। अब ये रूल इसमें पिछले वाला ही लग गया। अभी अभी मैंने पिछले दो सवालों में आपको सिखाया है कि अगर ए की एन प्लस बी की एन।
में एन एक विषम नंबर है तो वो इन दोनों के योग से जरूर डिवाइड होगा। अब ये पिछले दो नियम जो मैंने आपको कराए हैं उसी रूल पे आप आ चुके हैं। बिल्कुल कमेंट सेंड करते रहें, कमेंट्स मेरा एक एक बच्चे पे कमेंट्स पे नजर है, पर क्लास को शेयर जरूर कर दें आप अपने अपने ग्रुप में, अपने भाई बहन रिश्तेदार तक ये वीडियो आप जरूर पहुंचाएं। देखिए दिशा चैनल ऑफलाइन में पिछले बारह साल से लगातार वर्क कर रहा है। अब हम ऑनलाइन आ चुके हैं, तो ऑनलाइन का पूरा जो कंसेप्ट है उनको आसानी से कवर कर सकते हैं, बट चैनल के साथ आप जरूर जुड़ें, बेहतर कंटेंट के साथ आपको वीडियो कराई जाती रहेंगी। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं एट पर। अब उनचास की पावर पंद्रह माइनस वन। अब हमें देखिए दो रूल मैं आपको पढ़ा चुका हूं। पहला रूल आप पढ़ चुके हैं ए की एन प्लस बी की एन में एन अगर विषम नंबर है तो ए प्लस बी से डिवाइड होगा। दूसरा रूल था आपका अगर ए की एन प्लस बी की एन में सम है तो उसका कोई रूल नहीं है। तीसरा रूल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, नोट करें, ए की एन माइनस बी की एन सदैव ए प्लस ए माइनस बी से डिवाइड होगा, सदैव ए माइनस बी से विभक्त होगा यदि एन एक यदि एन एक विषम संख्या है। ये प्रत्येक बच्चे को नोट करना है। मैं वापस फिर बता देता हूं। देखिए आप बचपन से पढ़ रहे हैं, ए की तीन माइनस बी की तीन। अब ए की तीन माइनस बी की तीन का एक फॉर्मूला होता है, वो होता है A minus B, A minus B, आगे होता है आपका A square plus B square plus A B. ये हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। ए की तीन माइनस बी की तीन का फॉर्मूला होता है A minus B, A square plus B square minus A B. तो आप ध्यान से देखें, अगर इसको ए माइनस बी से देखेंगे तो ए माइनस बी से कट जाएगा, तो ध्यान देना इसके दो फैक्टर आ रहे हैं ए माइनस बी। यही बात मैंने यहां पे लिखी है कि ये सब सदैव किससे डिवाइड होगा, ए माइनस बी से। अब आप तीन नियम पढ़ चुके हैं, अगर बीच में प्लस है, विषम है तो प्लस से करना और माइनस है तो माइनस से करना है, ये आपको ध्यान रखना है। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें आप, ये आपके सामने लिखा है उनचास की पावर पंद्रह। देखिए उनचास की पावर पंद्रह माइनस वन की पावर आप पंद्रह ले सकते हैं। वन के ऊपर तो आप कोई भी पावर लिख दें, आपके क्वेश्चन पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा। अब हमें ये ध्यान से देखना है कि पावर आपकी विषम है और बीच में माइनस है। अब आप इस रूल को देखें, ये ए माइनस बी से डिवाइड हो जाएगा, तो ए की जगह उनचास माइनस वन, तो ये किससे डिवाइड होगा, अड़तालीस से।
तो भाई ये नंबर आपका 48 से डिवाइड हो जाएगा। 48 को कौन कौन डिवाइड कर रहे हैं? आठ भी करेगा, 24 भी करेगा और 48 भी करेगा। तो राइट आंसर आएगा सभी। अगर एग्जाम में बड़ी से बड़ी संख्या पूछी जाए तो 48 दो, अगर एग्जाम में आपसे छोटी से छोटी संख्या पूछी जाए तो आपको आठ लगाना है। बट हमारा जो आंसर रहेगा 48 तीनों से डिवाइड हो रहा है, तो कभी-कभी इस टाइप से भी आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं। तो राइट आंसर आ चुका है 48। वेरी गुड, आपके जो कमेंट्स आ रहे हैं बिल्कुल सही आ रहे हैं। तो डेली आपको क्लास ज्वाइन करनी है, सात से मेरी क्लास लाइव आती है, सात से आठ प्रत्येक दिन आप क्लास करें, एक भी क्लास आपको मिस नहीं करनी है। लगातार आपको बेहतर कंटेंट के साथ दिशा चैनल पे क्लास मिलती रहेंगी। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं नाइन पर। छह सौ तिरासी की पावर 125। देखिए सवाल ये छह सौ तिरासी की पावर 125, पाँच सौ अट्ठानवे की पावर 125, ब्रैकेट है इस बार माइनस, माइनस खोलेंगे तो माइनस छह सौ सैतालीस की पावर 125, और देखिए माइनस माइनस होता है प्लस, पाँच सौ अट्ठानवे की पावर आएगा 125। ये आपका सवाल है। इस बार आप क्वेश्चन को ध्यान से देखें, पूरा एक ही क्वेश्चन आ रहा है, और इसमें ध्यान से देखें अगर आप ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस माइनस प्लस, अब इसमें अगर आप इन दोनों को देखेंगे तो प्लस और माइनस के आपस में कैंसिल हो जाएंगे, एक प्लस का है और एक माइनस का है, ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो कैंसिल होने के बाद आपका बचा छह सौ तिरासी की पावर 125 माइनस छह सौ सैंतालीस की पावर 125। अब देखिए जो रूल मैंने आपको लिखवाया माइनस वाला कि ये ए माइनस बी से डिवाइड हो जाएगा, तो वही रूल आप ध्यान से देखें, पावर आपकी सेम है और मैंने आपको पढ़ाया है कि ए की एन माइनस बी की एन किससे डिवाइड हो जाता है, ए माइनस बी से। तो ए की एन माइनस बी की एन किससे डिवाइड हो जाता है, ए माइनस बी से, यदि एन एक विषम संख्या है। तो सेम आप यहाँ पे देखें, अगर विषम है तो इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर आ रहा है छत्तीस। कहने का अर्थ हुआ ये पूरा जो नंबर है वो थर्टी सिक्स से डिवाइड हो जाएगा। जब ये पूरा नंबर थर्टी सिक्स से डिवाइड हो जाएगा और डिवाइड भी वो थर्टी सिक्स से ही करा रहा है, तो जब कोई भी नंबर पूरा थर्टी सिक्स से डिवाइड हो गया तो शेष क्या मिला, भागफल नहीं, कभी दो लगा दें आप, शेषफल क्या बचेगा, जीरो। जैसे कि आप ये बताएं दस पांच से पूरा डिवाइड हो रहा है तो शेष क्या मिला, जीरो। सेवेंटी टू छत्तीस से पूरा डिवाइड हो रहा है, शेष क्या मिला, जीरो। तो इसी तरह जब ये पूरा नंबर थर्टी सिक्स से डिवाइड हो गया तो शेष क्या मिला, जीरो। तो हमारे सवाल का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर ए रहेगा। यस या नो में जल्दी से कमेंट्स करें।
चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अब क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं अब टेन पर। क्वेश्चन नंबर आपका टेन आ चुका है। ये सवाल आप देखें, हमारे सामने दिया हुआ है तेरह की पावर तेरह और सत्रह की पावर तेरह, और आगे लिखा हुआ है तेरह की पावर सत्रह और सत्रह की पावर सत्रह। ये पूछा जा रहा है कि इसका एक कॉमन फैक्टर कितना है। उभयनिष्ठ को इंग्लिश में कॉमन कहते हैं, तो एक दोनों का कॉमन फैक्टर आपसे पूछा जा रहा है। कॉमन होता है जो दोनों से डिवाइड हो जाए, जिसके अंदर दोनों संख्या मौजूद हो। कॉमन होता है जो प्रत्येक के अंदर आपका मौजूद हो, कोई भी नंबर प्रत्येक के अंदर मौजूद हो। अब मैंने आपको दोनों में देखिए यही नियम लग रहा है जो आपको पीछे पढ़ा चुका हूं, इन दोनों में वही पीछे वाला रूल आपका लगेगा। ये सदैव किससे डिवाइड होगा, ए प्लस बी से। अगर एन एक विषम संख्या है, एन एक विषम संख्या है तो ए प्लस बी से डिवाइड होगा। इन दोनों का योग करेंगे तो ये नंबर तीस से डिवाइड होगा, और इसको देखेंगे तो ये भी नंबर तीस से डिवाइड होगा इन दोनों के योग से। देखिए पावर अगर विषम होती है, मैं बार बार आपको बता रहा हूं, जितने भी बच्चे बीच में आ रहे हैं वो स्टार्टिंग से जरूर ज्वाइन करें क्लास को। ए की एन प्लस बी की एन सदैव किससे डिवाइड होता है, ए प्लस बी से। तो इन दोनों का योग करें और इन दोनों का योग, इन दोनों में जो कॉमन आ रहा है वो क्या आ रहा है, तीस। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ रहा है तीस, क्योंकि दोनों के अंदर जो कॉमन होगा, कॉमन होता है जो सभी के अंदर हो। तो राइट आंसर आपका पड़ेगा तीस। नोट करें। वेरी गुड। बढ़ेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सैंतीस की पावर ग्यारह प्लस तैतालीस की पावर ग्यारह और सैंतीस की पावर तेरह और तैतालीस की पावर तेरह का एक कॉमन फैक्टर कितना है। उभयनिष्ठ को इंग्लिश में कॉमन कहते हैं। अब पावर यदि विषम है तो वो इन दोनों के योग से डिवाइड होगा, अस्सी आएगा। तो ये वाला नंबर आपका किससे डिवाइड है, अस्सी से। इसी तरह अगर आप इसको देखेंगे तो ये भी अस्सी से डिवाइड है, क्योंकि दोनों में सेम रूल आपका लग रहा है। मैं बार बार आपका रूल लिखता रहूंगा, ए की एन प्लस बी की एन सदैव ए प्लस बी से डिवाइड होगा अगर एन एक विषम संख्या है, अगर एन एक विषम संख्या है, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं। तो ये दोनों नंबर अस्सी से डिवाइड होंगे और इधर वाला भी अस्सी से डिवाइड होगा, तो दोनों का जो कॉमन फैक्टर आ रहा है वो आ रहा है आपका अस्सी। तो राइट आंसर देखें अस्सी, बट ऑप्शन में तो अस्सी नहीं है। जब अस्सी नहीं है तो अस्सी देखिए किससे डिवाइड हो जाएगा, चालीस से। तो या तो अस्सी होगा या वही नंबर आपको देना है जो अस्सी को डिवाइड कर सके। तो अस्सी नहीं है तो चालीस, चालीस नहीं तो बीस, सोलह भी आंसर हो सकता है। जो भी नंबर डिवाइड कर दे अस्सी को वो आपका आंसर रहेगा।
चलिए क्लास को आखिरी तक वॉच करें, बीच में आपको नहीं छोड़नी है क्लास, क्योंकि पूरा कंसेप्ट आपको क्लियर करना है। एक एक सवाल आपके लिए आने वाले एग्जामों के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट, बयालीस की एन माइनस दो की पावर एन में एन एक धनात्मक पूर्णांक है। धनात्मक पूर्णांक होता है पॉजिटिव इंटीजर्स। तो धनात्मक पूर्णांक आपका एक से स्टार्ट होता है, एक दो तीन, अर्थात प्राकृतिक संख्या जितनी भी आपकी बनती है उन्हीं को धनात्मक पूर्णांक कहा जाता है। तो हम n बराबर चलिए एक मान लेते हैं, कुछ भी मान लें आप, एक माने, दो माने, तीन माने, कोई भी नंबर आप मान सकते हैं। अगर n बराबर एक माने, जितना छोटा मानेंगे उतना आपके लिए कैलकुलेशन छोटी रहेगी। तो ये आपका कितना बढ़ेगा, चालीस। तो चालीस से डिवाइड हो जाएगा, चालीस ऑप्शन में नहीं है, तो जब चालीस ऑप्शन में नहीं है तो आंसर कितना रहेगा, बीस। तो राइट आंसर आपका बीस रहेगा। अगर आप दो भी मान लेते हैं तो एक फॉर्मूला आपको पता है, अगर दोनों तरफ स्क्वायर हो बीच में माइनस हो, तो एक बार आप प्लस करेंगे, एक बार आप प्लस करेंगे और एक बार आप माइनस करेंगे। तो ये हो गया आपका कितना, चवालीस, और गुना आपका बचा चालीस। अब या तो आंसर आपका चवालीस रहेगा या आंसर रहेगा चालीस। अब चवालीस तो ऑप्शन में है नहीं, जब चवालीस ऑप्शन में नहीं है तो आपका आंसर कितना आएगा, चालीस। अगर चालीस भी नहीं है तो अब आपको ये देखना है कि चवालीस को कौन सा नंबर डिवाइड करता है, कोई भी नहीं। जब चवालीस किसी से भी डिवाइड नहीं होता तो फिर आपको ये देखना है चालीस, चालीस किससे डिवाइड हो जाता है, बीस से, तो आंसर आपका बीस रहेगा। कहने का अर्थ हुआ दोनों आंसर हैं, अगर दोनों हैं ऑप्शन में तो दोनों लगाएंगे, अदरवाइज आपको ये देखना है कि इन दोनों को जो नंबर डिवाइड करेगा वो आपका आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट, सत्रह की एन माइनस पंद्रह की एन एक धनात्मक पूर्णांक है, पूछा जा रहा है किससे डिवाइड होगा, इनमें से नंबर किससे डिवाइड होगा। अगर एन एक धनात्मक पूर्णांक है तो पहली जो संख्या है वो एक होगी। आप कुछ भी मान लें, एक दो तीन चार, एक मान लेते हैं, सत्रह माइनस पंद्रह, तो सत्रह में से पंद्रह गए कितने, दो बचेगा। तो एन बराबर आप एक मान लें, दो मान लें, तीन मान लें, चार मान लें, कोई भी नंबर आप मान लें, जितना छोटा नंबर आप मानेंगे वही आपका आंसर रहेगा। धनात्मक पूर्णांक याद रखें वन टू थ्री फोर ये होते हैं। तो सत्रह में से पंद्रह गए कितने बचे, दो आपका आंसर है। भाई यस या नो में थम्स अप आप जरूर भेजें, समझ में आए तो थम्स अप आप जरूर करके बताएं। बहुत ही शानदार आपकी क्लास रहेगी, बट क्लास को पूरी जरूर वॉच करें।
बिल्कुल जो आंसर है वो आपके करेक्ट आ रहे हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए ये वाला क्वेश्चन पढ़ें, इसके को हटा दें आप। मुझे बताइए ए की पावर पाँच प्लस बी की पावर पाँच किससे डिवाइड होगा? पावर इस बार विषम है और मैं एक रूल आपको पढ़ा चुका हूं, ए की एन प्लस बी की एन, ए की एन प्लस बी की एन किससे डिवाइड होता है? ए प्लस बी से। और ए प्लस बी से डिवाइड होता है जब एन एक विषम संख्या है, ये आप पढ़ चुके हैं। अगर एन एक विषम संख्या है तो वो इन दोनों के योग से डिवाइड होगा। अगर पावर आपकी विषम है और बीच में प्लस है तो वो किससे डिवाइड होगा? ए प्लस बी से डिवाइड होगा। तो right answer A plus B. Next, A की पावर सोलह माइनस बी की पावर सोलह पूछा जा रहा है किससे डिवाइड होगा। अब देखिए आप एक रूल और नोट करें, अगर दोनों तरफ स्क्वायर होता है, दोनों तरफ स्क्वायर होता है, बीच में माइनस होता है, तो आप लिख सकते हैं A plus B A minus B. ये बचपन से आप पढ़ते होंगे कि एक फॉर्मूला मैथ में यूज होता है A square minus B square A plus B A minus B. अगर यहाँ चार पावर आ जाती हैं तो चार पावर को आप ऐसे लिख सकते हैं ए के स्क्वायर का स्क्वायर माइनस बी के स्क्वायर का स्क्वायर। अब वही काम हो गया, दोनों तरफ स्क्वायर है, बीच में माइनस है। एक बार आप प्लस करेंगे और एक बार आप माइनस करेंगे। इसको आगे भी मॉडिफाई कर सकते हैं, प्लस वाले को नहीं छेड़ेंगे आप। तो ये जो A square minus B square है इसको फिर मॉडिफाई करेंगे A plus B A minus B. तो कहने का अर्थ हुआ कोई भी कितना भी बड़ा नंबर आपके सामने आए, चाहे पावर आठ लेंगे चार लेंगे, जब वो टुकड़े करेंगे तो आपको ए प्लस बी और ए माइनस बी जरूर मिलेंगे। तो इसी तरह आपको ध्यान से देखना है, पावर यदि सोलह और बीच में माइनस है तो जब आप लास्ट तक आएंगे तो A plus B A minus B. तो एक रूल आपको नोट करना है और रूल मैं लिख देता हूं, ए की एन माइनस बी की एन, ए प्लस बी और ए माइनस बी से डिवाइड होगा यदि एन एक सम संख्या है। ये आपको नोट करना है। अगर एन एक इवन नंबर है और बीच में ध्यान रखें पावर यदि सम है और बीच में माइनस है तो ए प्लस बी और ए माइनस बी से ये नंबर आपका डिवाइड हो जाएगा। नोट करें।
चलिए देखिए फैक्टर का यूज है इसमें, ये फैक्टर थ्योरम होती है आपकी। अगला क्वेश्चन देखें, तेईस की पावर दस माइनस एक हजार चौबीस किससे डिवाइड हो जाएगी? अगला सवाल, तेईस की पावर दस है, एक हजार चौबीस को आप दो की पावर दस लिख सकते हैं, वही पावर सेम वाला टाइप है। एक हजार चौबीस को आप टू की पावर टेन लिख सकते हैं। तेईस की पावर दस माइनस दो की पावर दस, अगर दोनों तरफ आपका पावर सेम है और बीच में माइनस है तो ए प्लस बी और ए माइनस बी से डिवाइड हो जाएगा। तो ये ए प्लस बी करें और ये ए माइनस बी करें, तो ये बनेगा तेईस और दो पच्चीस और ये बनेगा आपका इक्कीस। तो ये दोनों नंबर किस किस से डिवाइड हो जाएंगे, पच्चीस और तेईस से। तो ये दोनों नंबर आपके पच्चीस और तेईस से डिवाइड हो जाएंगे। अब ऑप्शन में देखिए जो भी आपको मिलेगा वही आपका आंसर मिलेगा। पच्चीस है नहीं, इक्कीस आपका आंसर है। देखिए आंसर आपके दोनों है, बट ऑप्शन में पच्चीस है नहीं, इक्कीस आपका आंसर रहेगा। तो राइट आंसर आपका कितना रहेगा, ए। नोट करें। अगला क्वेश्चन देखें, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, इसको नोट करें। X की पावर दो n minus one plus y की पावर दो एन माइनस वन में n यदि प्राकृतिक संख्या है तो किससे डिवाइड होगा? N यदि प्राकृतिक संख्या है तो वो किससे डिवाइड होगा, ये आपका क्वेश्चन है। अब देखिए अगर आप सवाल में ध्यान से देखें, पावर तो सेम है, पावर सेम है, बीच में प्लस है। अब कहा जा रहा है n एक नेचुरल नंबर है, तो पहली प्राकृतिक संख्या वन होती है। भाई पहली प्राकृतिक संख्या धन पूर्णांक कुछ ही बोले वन होती है, तो n बराबर वन मान लें आप। x की पावर दो एकम दो में से गए एक और y की पावर ये भी एक बचेगा, तो आंसर आपका कितना रहेगा, x प्लस वाई आपका आंसर रहेगा। यस या नो, थम्स अप जरूर करें। क्लास कैसी आपको लग रही है कमेंट्स आप करते रहें। देखिए आपका काम है कमेंट्स करते रहना है लगातार। गोवर्धन है आज, गोवर्धन की मैं एक बार फिर आपको बहुत बहुत हार्दिक बधाई दे देता हूं, परंतु अपनी पढ़ाई भी आप कंटिन्यू करें। दिवाली गोवर्धन आपके तभी सारे बहुत अच्छे तरीके से मनेंगे जब आपके हाथ में रोजगार होगा, सरकारी जॉब होगी। तो मैं चाहता हूं कि आपको ऐसा ही कंटेंट मैं यहाँ पे करा रहा हूं ताकि आने वाले एग्जामों के लिए आपको एक प्रॉपर कंटेंट मिलेगा। इससे बाहर आपको पावर का कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। मैं वादा दिलाता हूं इससे बाहर पावर का एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं मिल सकता। स्क्रीनशॉट करें।
चलिए अगला सवाल, तीन की पावर इकतालीस और सात की पावर बयासी है। बोला ये जा रहा है कि ये नंबर किससे डिवाइड होगा, बोला ये जा रहा है कि ये नंबर किससे डिवाइड होगा, तीन की पावर इकतालीस प्लस सात की पावर बयालीस। देखिए तीन की पावर इकतालीस है, अब देखिए आपको हिंट दिया गया है, अरे अगर इकतालीस है तो यहां पर भी आप दो इंटू इकतालीस ले सकते हैं। तीन की पावर इकतालीस, बयासी को भी आप लिख सकते हैं, बयासी को क्या लिख सकते हैं, सात की पावर दो इंटू इकतालीस। तो तीन की पावर इकतालीस, सात का स्क्वायर होता है उनचास, उनचास की पावर इकतालीस। अब आपको एक रूल में पढ़ा चुका हूं, ए की एन प्लस बी की एन किससे डिवाइड होगा, ए प्लस बी से। देखिए फैक्टर थ्योरम होती है, समान पावर में फैक्टर थ्योरम आप यूज कर सकते हैं। अगर एन एक विषम संख्या है, एन एक विषम संख्या है, तो पावर आपकी देखिए विषम है, बीच में प्लस है, तो इन दोनों का योग करें बावन, तो राइट आंसर आपका कितना पड़ेगा, बावन। बावन ही ऑप्शन में, बावन नहीं है तो ट्वेंटी सिक्स दें, तेरह दें, जो नंबर फिफ्टी टू को डिवाइड करेगा वो आपका आंसर रहेगा। बिल्कुल मैं एक एक क्वेश्चन आपके लिए लेके आया हूं और आपको परीक्षा को ध्यान में रखते हुए वही सारे मैंने टाइप चुने हैं। देखिए आपको पढ़ना पढ़ना मेन है, क्या चीज़ पढ़नी है क्या आपको छोड़नी है, ये पढ़ना मेन होता है। बहुत सारे बच्चे मैथ की कोई भी किताब लेते हैं, लग जाते हैं पढ़ना, परंतु उन पर बेस आता नहीं, किताब का सॉल्यूशन देखेंगे और यही आंसर है। बट जब तक आप टाइप वाइज नहीं पढ़ेंगे टॉपिक को, तब तक आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर नहीं होने वाला है। तो आपको टाइप वाइज लगातार पढ़ते रहना है। पढ़ेंगे नेक्स्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा और बड़ा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इक्कीस। चलिए ये क्वेश्चन है, अगर आप पहले दो को देखेंगे तो ये किससे डिवाइड होगा, देखें वही विषम पावर है, बीच में प्लस है, इन दोनों का योग करें चालीस से प्लस, इसी तरह इसमें भी वही आ रहा है चालीस से, ये दोनों नंबर सॉरी चालीस नहीं अड़तालीस, फोर्टी एट से, इन दोनों का योग करेंगे आप तो ये आपका बनेगा फोर्टी एट और ये चालीस, दोनों को जोड़ें एट्टी एट। अब एट्टी एट आ गया दोनों का योग, ये नंबर चालीस से डिवाइड हो रहा है, ये एट्टी फोर्टी एट से डिवाइड हो रहा है, तो आप ये देखें एट्टी एट ऑप्शन में आपको दिख गया। कितना भी बड़ा सवाल आपको बना दे आप आसानी से उसको कवर कर सकते हैं, बट कवर कब तभी करेंगे जब पावर सेम हो। तो इन दोनों का योग करें, इन दोनों का योग करें, राइट आंसर आपका एट्टी एट।
चलिए अगला क्वेश्चन देखें। पाँच की पावर तीन एन माइनस दो की पावर छः एन किससे डिवाइड हो जाएगा अगर एन एक धनात्मक पूर्णांक है। धनात्मक पूर्णांक होता है पॉजिटिव इंटीजर्स, तो एन बराबर एक रखें, पाँच की पावर तीन माइनस दो की पावर छः, एन बराबर एक पुट कर दें आप। इस बार देखो पावर सेम नहीं है, जब आपकी पावर सेम नहीं है तो एन बराबर वन पुट कर दें। एक सौ पच्चीस और दो की छः होता है चौंसठ, माइनस करेंगे सिक्सटी वन, सिक्सटी वन ही आपका आंसर बनेगा। यस या नो में कमेंट्स तो करें आप, थम्स अप जरूर करते रहें लगातार। पावर सेम नहीं है तो क्या करेंगे, सेम है तो क्या करेंगे, सब कुछ आपके सामने है। अगला क्वेश्चन, दो की पावर छह एन माइनस चार की पावर दो एन में एन एक प्राकृतिक संख्या है, पूछा जा रहा है ये किससे डिवाइड है। दो की पावर एन एक प्राकृतिक संख्या है, प्राकृतिक संख्या पहली कौन सी होती है, एक होती है, तो पहली प्राकृतिक संख्या आपकी एक होती है। दो की पावर छः, दो की पावर छः कितना होता है, दो की पावर छः होता है चौसठ और चार का स्क्वायर होता है सोलह। ठीक है, सॉरी दोबारा देखें ध्यान से, एन बराबर अगर एक पुट कर दें तो दो की छः होता है चौसठ और चार का स्क्वायर होता है सोलह, तो ये आपका कितना बनेगा फोर्टी एट। तो बोला जा रहा है ये नंबर किससे डिवाइड होगा, तो आंसर आपको देना है फोर्टी एट, राइट आंसर आपका बनेगा। भाई यस या नो, पावर सेम है, आप direct A plus B A minus B लगाएं। इस बार आपकी पावर भी सेम नहीं है तो एन बराबर वन रख लें। प्राकृतिक संख्या बोले, धन पूर्णांक बोले, सम बोले तो दो मानना है, विषम बोले तो भी एक मानना है, विषम बोले पहली विषम नंबर ऑड नंबर तो भी एक माने आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पाते हैं अब। सत्रह की पावर एन प्लस वन किससे डिवाइड होगा, ये पूछा जा रहा है। एन एक विषम संख्या है, मैंने आपसे बोला है कि अगर एन एक विषम संख्या है, चाहे धनात्मक बोले चाहे आपका प्राकृतिक बोले, वन मानना है। तो एन बराबर वन मान लें आप, सत्रह की पावर एक प्लस वन, तो सत्रह और एक अठारह, ऑप्शन में आपको अठारह दिख रहा है, राइट आंसर आपका ए रहेगा। चलिए टाइम थोड़ा कम है, मैं थोड़ी और स्पीड बढ़ाता हूँ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे, उन्नीस की पावर इकतीस, बीस की पावर इकतीस। देखिए अगर इनका अंतर सेम है, एक एक का अंतर हो, दो दो का अंतर हो, तो आपको बस ये जोड़ देने हैं, क्योंकि ए की एन प्लस बी की एन कितना भी बड़ा सवाल दे दे, सी की एन और भी बढ़ा दे, डी की एन प्लस डॉट डॉट, वो याद रखना A plus B plus C plus D plus dot dot से डिवाइड होगा अगर एन एक एन एक ए बी सी डी समांतर श्रेणी में हो। समांतर श्रेणी होती है एपी सीरीज अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, इनका अंतर यदि समान है तो इनका योग आप कर दें, तीनों का योग करें, तीनों का योग आपका कितना बनेगा साठ, तो राइट आंसर आपका कितना बढ़ेगा ऑप्शन नंबर डी। कितना भी बड़ा सवाल हो अगर इनमें अंतर बराबर है, तीन रखे, चार रखे, पांच रखे, ओनली आपका योग कर देना। ये नियम आपके लिए मेन है, इसको नोट कर लें। ओनली बस इन संख्याओं का योग आपको कर देना है। चलिए तो आज की वीडियो को हम इसी क्वेश्चन के साथ समाप्त करते हैं। वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताएं। कमेंट्स देखिए, आप लाइव चैट कर रहे हैं, लगातार करते रहें, बट जब क्लास खत्म हो जाती है तो आपको आपके सामने कमेंट्स बॉक्स भी होता है, उसमें अपने कमेंट्स दे सकते हैं। जितने भी बच्चे पहली बार क्लास को वॉच कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं वादा दिलाता हूं ये चैनल आपको वर्दी तक लेके जाएगा, ये हमारा प्रॉमिस है, क्योंकि इससे बेहतर कंटेंट आपको कहीं भी नहीं मिलने जा रहा। एक एक सवाल आपको टाइप वाइज मैं यहाँ पे करा रहा हूँ। तो अभी शिवम सर आपके सामने आएंगे अपनी बेहतरीन क्लास लेकर, और रात में महकार सर आपको मिलेंगे। तो प्रत्येक बच्चे को सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलता हूँ अब कल आपसे। सभी बच्चों को गुड नाइट, टेक केयर और अपना ध्यान रखें। और एक बार फिर हैप्पी गोवर्धन और भैया दूज के लिए आपको शुभकामनाएं। Thank you.